हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि निर्वाचक नामावली का ये जो पेज आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसमें बहुत सारे चिन्ह आपको दिखाई दे रहे होंगे। देखो, एक आरडी लाइन भी दिख रही होगी रेड से, ई भी दिख रहा होगा, डी भी दिख रहा होगा, डिलीटेड भी दिख रहा होगा, क्रमांक के राउंड भी दिख रहा होगा, हेज भी दिख रहा होगा। तो इन सब का क्या मतलब है, चलिए हम इनको वन बाय वन करके समझ लेते हैं। तो देखिए, उन्नीस नंबर पे उन्नीस नंबर पर आपको क्या दिख रहा है, उन्नीस नंबर पर राउंड दिख रहा है आपको। ये देखो, ये राउंड बना हुआ है। तो राउंड कब बनाना है, जब हमारी महिला मतदाता वोट देने आएगी और उसकी पहचान PO 1 सुस्थापित कर लेगा और उसको जब वो सब कुछ प्रोसेस करने के बाद आगे बढ़ा देगा, तो महिला मतदाता होने के केस में उसको क्रमांक पर राउंड बनाना है, ये ध्यान रखना। अब यहाँ पर ई दिख रहा है, ई का क्या मतलब है कि यदि कोई भी मतदाता इपिक कार्ड लाता है तो उसका ई नोट करेंगे और इपिक कार्ड के अलावा जितने भी वैकल्पिक दस्तावेज हैं उनमें से कोई भी एक दस्तावेज लाता है तो यहाँ पर हम डी अंकित करेंगे। और PO2 जो हमारा मतदाता रजिस्टर सत्रह का है उसकी टिप्पणी में इपिक के अलावा अन्य भी जितने भी डॉक्यूमेंट्स वो लेकर आएंगे उनके चार डिजिट भी रिमार्क कॉलम में लिखेंगे। तो ये यहाँ पर महिला मतदाता को शो कर रहा है और इसकी पहचान सुस्थापित हो गई, इसलिए यहाँ आड़ी लाइन लाल कलर से आड़ी लाइन हमने बना दी है और ये इपिक से वोट देने आई है, इसलिए यहाँ पर ई लिख दिया है। अब देखिए बाईस नंबर में बाईस नंबर में डिलीटेड लिखा हुआ है, इसका मतलब ये वोटर डिलीट हो चुका है। पच्चीस नंबर पर हम देखेंगे तो यहाँ भी महिला मतदाता शो कर रहा है, इपिक कार्ड से वोट देने आई है और पहचान सुस्थापित हो गई, इसलिए ये आड़ी लाइन से हमने इसके बॉक्स की काट दिया है, इसकी प्रविष्टियों को काट दिया है। अब अट्ठाईस पर देखिए, यहाँ क्रमांक के गोला नहीं है, इसका मतलब है ये पुरुष मतदाता है और ये इपिक कार्ड लेकर अपना वोट देने आया है, इसकी भी पहचान सुस्थापित हो गई, इसलिए इसको भी लाल रंग की आड़ी लाइन से काट दिया है। अब यहाँ पर बीस नंबर पे देखिए आप, बीस नंबर पर क्या है, हेज बना हुआ है। हेज का मतलब है कि इसमें एक बार संशोधन किया हुआ है और इसकी जो संशोधन वाली लिस्ट है वो निर्वाचक नामावली की मूल प्रति के पीछे लगी हुई है, वहाँ से इसकी डिटेल देखनी है। और सबसे देखो इम्पोर्टेंट, यहाँ पर आप नज़र घुमाओ, यहाँ पर एक आड़ी लाइन है ब्लैक कलर की, ये भी आपको शो हो रही है। इसका मतलब है ये बताती है भयग्रस्त वोटर को, यानी ये बीस नंबर वाला जो वोटर है ये भयग्रस्त है, यानी दबंगों से दबा हुआ है। इसके वहाँ पर इसके निर्वाचन क्षेत्र में, मतदान क्षेत्र में, इसके गांव में, एरिया में, कस्बे में कुछ ऐसे दबंगे हैं जिन जिन्होंने इसको डराया हुआ है, इसलिए ये भयग्रस्त वोटर को इंगित करती है ये वाली लाइन, ये ध्यान रखना।
अब तेईस नंबर डिलीटेड है तो इसका कुछ करना ही नहीं है। अब देखो 26 नंबर को आप यहाँ देखिए, इपिक नंबर भी नहीं है और फोटो भी नहीं है। यहाँ पर फोटो भी गायब है और इपिक नंबर भी गायब है। अब ऐसा अगर कोई वोटर वोट देने आ गया तो क्या उसका वोट दिलवाएंगे? यदि उसकी पहचान सुस्थापित हो जाती है, कोई भी पोलिंग एजेंट ऑब्जेक्शन नहीं करता है और पोलिंग एजेंट कहते हैं कि हाँ साहब इसकी फ़ोटो नहीं है, इपिक नंबर नहीं है, लेकिन ये वास्तविक मतदाता ही है, तो ऐसे मतदाता से आपको वोट करवाना है और उसके इपिक नंबर को यहाँ पर मेंशन कर देना है। अगर वो महिला मतदाता है तो फिर हमें यहाँ पर राउंड भी बनाना है और पुरुष मतदाता है तो राउंड नहीं बनाना है और दोनों ही केस में लाल रंग से आड़ी लाइन बनानी है आपको। और ट्रांसजेंडर है तो हम स्टार मार्क अंकित करेंगे, ये ध्यान आपको रखना है। यहाँ उनतीस नंबर भी ये देखो हैज लगा हुआ है, इसका मतलब है इसमें एक बार संशोधन हो चुका है। 21 नंबर में भी क्या हैज लगा हुआ है, तो ये भी एक बार संशोधन इसमें हो चुका है। इसका जो संशोधन है वो नामावली के पीछे लिस्ट में दिया हुआ होगा, वहाँ पर देखना है। अब 24 नंबर में देखिए, देखो राउंड बना हुआ है, राउंड बना हुआ है, मतलब ये महिला मतदाता है, पहचान सुस्थापित हो गई, वोट देने के लिए इसको अनुमत कर दिया, मतलब ये आड़ी लाइन हमने बना दी लाल कलर से। लेकिन यहाँ पर डी लगा हुआ है, डी का मतलब है कि ये इपिक कार्ड लेकर नहीं आई है, ये अन्य कोई वैकल्पिक दस्तावेज लेकर आई है, उसके लिए हमें यहाँ पर डी लिखना है। यहाँ पर भी इपिक नंबर नहीं है और फोटो नहीं है, सेम केस है जो यहाँ पर हम समझ चुके। और यहाँ पर देखो ये एक कोई पुरुष मतदाता है जो वैकल्पिक दस्तावेजों में से एक दस्तावेज लेकर आया है और यहाँ पर आड़ी लाइन बनी हुई है। तो ये मूल निर्वाचक नामावली जो चिन्हित प्रति है उसमें इस तरह के सिंबल आपको मिलेंगे। इन सभी सिंबल्स को मैंने आपको बता दिया है, आपको ये सिंबल्स ध्यान रखने हैं। वीडियो कैसा लगा? वीडियो यदि पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आने आगे आने वाले वीडियो का तुरंत नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। और यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल रही है जिसमें मैंने सारे वीडियो, प्रपत्र, मशीन सब कुछ के बना रखे हैं। इस प्लेलिस्ट से आप पूरे वीडियो को आराम से देखिए और समझिए और बिल्कुल इलेक्शन को एरर फ्री करवाइए। कोई एरर यहाँ पर नहीं रहनी चाहिए, कोई त्रुटि नहीं रहनी चाहिए। यही एक ऐसा काम है जो बिल्कुल एरर फ्री वर्क होना चाहिए, कोई त्रुटि यहाँ पर क्षमा योग्य नहीं रहती है। Thank you, bye. मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अच्छी जानकारी के लिए। तब तक अपना बहुत सारा ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत। Thank you.